शर्मा और आप देख रहे हैं हमारे channel Haryana update daily news Rewari की बड़ी खबरें जानने के लिए आप सभी तैयार हो जाएँ। पहली बड़ी खबर आपको बताता हूँ, rewari के लोगों के लिए एक बड़ी परेशानी। देखिए, आप सभी लोग घूमने जाते होंगे सुबह तो आपने देखा होगा कि हवा प्रदूषित हो रही है, मतलब आप सभी ने देखा होगा कि धुंध जैसा सुबह हो रहा है। ये कुछ नहीं, ये स्मोक की चादर छाई हुई है। rewari जिले के अंदर भी मैं आपको बता देता हूँ कि जो हवा की श्रेणी है अत्यंत खराब श्रेणी के अंदर श्रेणी के अंदर पहुँच गई है। दिन भर स्मोक की वजह से कई कई बार सूर्य भगवान भी नहीं दिखते। आपको बता देता हूँ, हल्की स्मोक व धूल कणों की वजह से सिविल अस्पतालों के साथ ही निजी अस्पतालों में भी आंखों की एलर्जी व सांस के रोगियों की संख्या बढ़ती जा रही है। आपको बता देता हूँ, सिविल अस्पताल की जो वरिष्ठ नेत्र रोग विशेषज्ञ डॉक्टर कंचन यादव ने कहा कि लगभग 100 से ज़्यादा लोग ओपीडी में आ रहे हैं रोज। किसी की आंखों में जलन, लालिमा, दर्द होना, आंखों में खुजली, ऐसे लोग आ रहे हैं और ये जो मरीज है ओपीडी में लगभग रोजाना बढ़ रहे हैं। बताया जा रहा है कि इनसे बचने के लिए आप लोग प्रोटेक्टिव चश्मे पहने, अगर नज़र के चश्मे तो वो लगाकर ही बाहर निकले, धूल मिट्टी से बचाव करें और आंखों में अगर किसी तरीके की दिक्कत होती है हॉस्पिटल में जरूर जाएं। आपको बता देता हूँ कि जब ना मापा गया शहर का जो प्रदूषण स्तर है तो पाया गया कि अत्यंत खराब श्रेणी की में आया हुआ है, गुणवत्ता तीन सौ तिरानवे पर पहुंच गया है और सांस व हृदय रोगों के लिए घातक साबित हो सकता है। तो ये बड़ी खबर है, आप लोग कोई भी बाहर जाए तो मास्क लगा के जाइए और अपनी प्रोटेक्शन जरूर करके जाइए, क्योंकि देखिए आप सभी को पता है कि pollution से या स्मोक से हम कह सकते हैं काफ़ी लोगों को आंखों में एलर्जी भी हो जाती है। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर, बुकिंग के लिए ये कागज़ ले जाने होंगे। देखिए दूसरी बड़ी खबर है कि आप सभी को पता है कि सीईटी एग्ज़ाम के लिए बस बुकिंग जो सेवा सरकार ने दी हुई है उस लोगों का लोगों को काफ़ी फ़ायदा हो रहा है। और आपको बता दूं पहले दिन लगभग 2700 बच्चों ने, 2700 अभ्यर्थियों ने चौवन जो बुक है वो, तो उनके लिए कि 2700 लोगों ने बुकिंग कराई और चौवन बसें यहाँ पर लगभग बुक हुई है। 5 और 6 को लोकल और इंटर स्टेट रूटों पर नहीं चलेंगी रोडवेज। ये बड़ी खबर है, सुनिए पहले तो। पहली खबर देखिए ये कि सीईटी एग्ज़ाम के चलते जो रोडवेज है वो वहीं पर जाएंगी। जैसे आपको बता देता हूँ कहाँ कहाँ पर जाएंगी रोडवेज उस दिन। देखिए सबसे पहले भिवानी की बात करें तो भिवानी जाएगी, इसके बाद सोनीपत जाएगी, फरीदाबाद, पलवल और गुड़गांव यहाँ पर जाएगी। इसके अलावा बसों की बुकिंग और कहीं नहीं की नहीं होगी। और इसके बाद ये भी बताया जा रहा है कि जो इंटर स्टेट है, मतलब हरियाणा से राजस्थान में जा रही है या कहीं भी जा रही है या फिर आसपास की जो भी है जो लोकल रोजाना रोडवेज चलती थी उनका भी ये कह, कहा जा रहा है कि वो उस दिन नहीं चलेंगी 5 और 6 को। हालांकि कोई ऊपर से ऑर्डर आए या फिर आगे से ऑर्डर आए तो किसी, हम कह सकते हैं किसी सिचुएशन में चल सकती है, लेकिन बताया यही जा रहा है कि वो उस दिन बसें बहुत ही मुश्किल चलेंगी। लगभग आज भी जो बच्चे हैं सीईटी एग्ज़ाम से रिलेटेड वो कराने आएंगे बुकिंग, तो उनके लिए मैं खबर बता देता हूँ। देखिए जो भी बच्चा अकेला जाना चाहता हो, लड़का, जैसे मान लो कोई भी लड़का अकेला जाना चाहता हो किसी भी फरीदाबाद, पलवल, गुड़गांव कहीं भी जाइए, मैंने आपको 5 नाम बताए हैं, तो उसको क्या सिर्फ अपना एडमिट कार्ड लेके आना है।
आधार कार्ड अगर नहीं भी लेके आओगे तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एडमिट कार्ड आपको सिर्फ लेके आना है। एडमिट कार्ड से आपकी बुकिंग हो जाएगी। साथ ही आपको दूसरी खबर बता देता हूँ कि जो लड़कियाँ हैं जो अपने साथ अपने पेरेंट्स को लेके जाना चाहती है, अपने फादर या मदर को, तो उनको क्या करना होगा, अपना एडमिट कार्ड तो लेके आना ही होगा, साथ में फैमिली आईडी, आप सभी को पता है परिवार पहचान पत्र, ट्रिपल पी फैमिली आईडी उसको लेके आनी पड़ेगी। फैमिली आईडी के बेस पे उसके जो भी पेरेंट्स उसके साथ जाना चाहते हैं वो जा सकते हैं। इसके बाद आपको सीट नंबर भी मिल जाएगा। बड़ी खबर है कि सीट नंबर आप सभी को मिल जाएगा और जिससे आप आराम से बस स्टैंड से बस में जा सकते हैं। इससे यार कोई भी रिलेटेड देखिए सीईटी से या एक बस से कोई भी रिलेटेड कुछ भी पूछना हो आप हमें कमेंट करिए, हम जरूर बताएंगे आपको। इसके बाद अगली बड़ी खबर, rewari में एक व्यक्ति को लूटा। देखिए आए दिन rewari के अंदर एक लो, लोगों को लूटा जा रहा था, तो इसी के चलते एक वृद्ध व्यक्ति था जिसका atm कार्ड बदल बदलकर पैंतालीस हजार रुपये का चूना लगा दिया। धारवेड़ा के सेक्टर चार निवासी एक वृद्ध का atm बदलकर शातिर बदमाशों ने पैंतालीस हजार रुपये का चूना लगा दिया। देखिए आप इन चीज़ों को मजाक में मत लीजिए या फिर आप लोग इनको हल्के में मत लीजिए कि ये रोजाना बस ऐसी ही खबरें आती, ये बिल्कुल सही खबरें हैं। और आपको बताता हूँ कि ऐसी वारदातें लगातार बढ़ रही है, कभी भी किसी के साथ भी घटना को अंजाम दिया जा सकता है। इसके चलते आप लोगों से मैं यही निवेदन करूंगा कि कोशिश कीजिए कि एक की बजाय दो लोग atm पर जाए रुपए निकलवाने के लिए, और बहुत ही सतर्क से अगर आपके पास आसपास कोई भी ऐसा लोग आपको दिखता है कि भाई हाँ ये मुझे आप समझ रहे होंगे कि किस टाइप का बंदा कह रहा है, तो आप थोड़ा दूर रहें उससे और किसी को भी atm के अंदर ना आने दें जब आप पैसे निकलवा रहे हो। इसके बाद अगली बड़ी खबर, अगली बड़ी खबर है rewari पहुंचे यशपाल। आप सभी देखिए स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैं आपको फिर भी बड़ा करके एक बार दिखा देता हूँ। देखिए आप बीच में देख सकते हैं जिन्होंने ये बुक हाथ में ली हुई है, और आपको मैं बता देता हूँ कि yashpal sharma इन सभी को तो आप जानते ही होंगे। अब खबर क्या है, ये यहाँ पर rewari के अंदर पहुंचे हैं और पत्रकारों से इन्होंने बातचीत भी की, और पत्रकारों से बातचीत में देखिए इन्हें इन्होंने क्या बताया, पूरी खबर सुनिए। देखिए बॉलीवुड अभिनेता और फिल्म प्रोड्यूसर yashpal sharma ने कहा कि जो स्वाद हरियाणा की फिल्म करने में आवश्यक है वो संतुष्टि बॉलीवुड में कोन्या मिली। मतलब इन्होंने अपनी संस्कृति को कभी नहीं भूलने और आज इसे बढ़ावा देने के लिए काम करने का मौका मिल रहा है तो वो इसमें जुट गए हैं। yashpal sharma गुरुवार को अपनी फिल्म दादा लक्ष्मी चंद को लेकर rewari के पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि 8 नवंबर को फिल्म रिलीज होनी है, मगर उससे पहले इस फिल्म इसे अड़सठ अवार्ड मिल चुके हैं। हाल ही में राष्ट्रपति के हाथों से भी सम्मान मिला है, जो कि हमारे लिए तथा हरियाणवी सिनेमा के लिए गर्व की बात है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर फिल्म को टैक्स फ्री करने पर भी विचार कर रहे हैं। पिंजौर में जो चल रही फिल्म सिटी की प्रक्रिया है, आपको बताया था उत्तर प्रदेश में फिल्म सिटी बनने के सवाल पर उन्होंने कहा कि हरियाणा में भी इस दिशा में सकारात्मक काम चल रहा है और पिंजौर में ऐसे ऐसी प्रक्रिया बढ़ाई जा रही है फिल्म सिटी की, तो इस रिलेटेड उन्होंने बताया। rewari की जितनी बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।